हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं तीन राशियों के बारे में जानकारी दूंगा और यहाँ पर एक विशेष बात है कि तीन राशि वालों के लिए अच्छा योग भी है और कुछ सावधानियां भी इनको रखनी पड़ेगी, क्योंकि मंगल की शनि पर दृष्टि है, शनि की मंगल पर दृष्टि है और यह स्थिति कब से कब तक है इसको जानेंगे। और तीन राशियां, विशेषकर दो राशियां तो ऐसी है जिनको सबसे ज़्यादा सावधानी रखनी है। विवाह का रिश्ता तो आएगा, रिश्ता पक्का होने का योग भी बनेगा, लेकिन क्या सावधानी रखनी है इस वीडियो में जानेंगे। और एक राशि और है, उनको भी सावधानी रखनी होगी, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, विवाह के मामले में थोड़ी सावधानी रखनी है, अन्य मामलों में भी सावधानी रखनी है, उसको भी समझेंगे। तो तीन राशियां कौन सी है? सबसे पहले तो मंगल के बारे में बता दूं आपको कि मंगल का गोचर अभी सिंह राशि पर चल रहा है और इसके बारे में पूर्व में भी जानकारी दे चुका हूं कि 30 जून रात्रि ढाई बजे लगभग से लेकर, अर्थात 30 तारीख की रात्रि और 1 जुलाई की सुबह यह स्थिति प्रारंभ होगी ढाई बजे, और यह स्थिति चलेगी 18 अगस्त तक। दोपहर बाद अर्थात शाम को तीन बजकर पचपन मिनट तक यह स्थिति चलेगी। तो इस समय में तीन राशि वालों के लिए बहुत अच्छा योग बन रहा है, विवाह का रिश्ता पक्का होने का योग बन रहा है। सबसे पहली राशि है सिंह राशि। सिंह राशि पर मंगल का गोचर चल रहा है और कुंभ राशि पर शनि का गोचर चल रहा है। ठीक सामने वाली राशि सिंह राशि से ठीक 180 डिग्री दूरी पर कुंभ राशि, या सातवीं राशि, या छह राशि जोड़ें तो सातवीं राशि कुंभ राशि आती है। तो सिंह राशि के ठीक सामने वाली राशि कुंभ राशि होती है और कुंभ राशि पर शनि का गोचर चल रहा है। यह गोचर स्थिति शनि की काफ़ी लंबे समय तक चलेगी। यह स्थिति तो मार्च 2025 तक चलेगी, लेकिन सावधानी केवल 18 अगस्त 2023 तक ही रखनी है सिंह राशि वालों को। यदि आपकी सिंह राशि है तो आप ध्यान देवें, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, विवाह का रिश्ता तो आएगा, लेकिन यहाँ पर कुछ समस्या भी आएगी। लेकिन अब दूसरी राशि को जान लें। दूसरी राशि कौन सी है? देखिए, मंगल की सातवीं दृष्टि होती है, चौथी दृष्टि हो, होती है और आठवीं दृष्टि होती है। तो मंगल की सातवीं पूर्ण दृष्टि कुंभ राशि पर है और शनि की सातवीं पूर्ण दृष्टि सिंह राशि पर है। तो मंगल शनि को देख रहा है और शनि मंगल को देख रहा है और यह दृष्टि ठीक नहीं होती है। ऐसी स्थिति में अगर यूं सार्वजनिक तौर पर देखें तब भी समस्याएं रहती हैं।
अगर धरती पर देखें तब भी अनेक प्रकार की समस्या इस दृष्टि से बनती है। लेकिन राशि की बात हो रही है तो सबसे पहली राशि सिंह राशि, दूसरी राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि पर शनि है, कोई समस्या वाली बात नहीं, लेकिन मंगल की दृष्टि है कुंभ राशि पर, तो शनि और मंगल दोनों का प्रभाव है और सिंह राशि पर भी शनि और मंगल का पूरा प्रभाव है सिंह राशि पर। और तीसरी राशि कौन सी है? वृश्चिक राशि। सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक। तो सिंह राशि से मंगल चौथी दृष्टि से वृश्चिक राशि को देख रहा है और शनि दसवीं दृष्टि से वृश्चिक राशि को देख रहा है। तो तीसरा नंबर किसका है? वृश्चिक राशि का। अब इन तीन राशि वालों के लिए समय तो यूँ देखें, विवाह के मामले में विवाह का योग तो बनता है, अर्थात विवाह का रिश्ता आता है, रिश्ता पक्का होने का योग बनता है, लेकिन अगर आपको गुस्सा आता है, चिड़चिड़ापन रहता है या पहले से ही स्वभाव तेज है तो ध्यान देवें इस समय में कहीं रिश्ता टूट न जाए, सबसे पहली स्थिति। दूसरी स्थिति, इन तीन राशि वालों को अपने कामकाज पर भी ध्यान देना पड़ेगा 18 अगस्त 2023 तक। अगर आपके साथ में कोई काम कर रहा है तो उससे भी प्रेम पूर्वक रहें, या आप प्रेम पूर्वक रहेंगे तब भी कोई समस्या आपके ऊपर आ सकती है। किसी प्रकार का कलह, विवाद, व्यापारिक, व्यापारी हैं तब भी आ सकती है, स्थिति बन सकती है, और अगर नौकरी में हैं तब भी समस्या आ सकती है। इसके अलावा पारिवारिक स्थिति, शादीशुदा हैं तब भी वैवाहिक जीवन में समस्या आ सकती है। सिंह राशि और कुंभ राशि वालों को तो सबसे पहले ध्यान देना ही है। फिर इसके बाद आता है वृश्चिक राशि का नंबर। तो सिंह और कुंभ राशि वालों को तो विशेष ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि शनि की सीधी दृष्टि मंगल पर है, मंगल सिंह राशि पर बैठा हुआ है, तो सिंह राशि पर मंगल का प्रभाव है। अब एक बात और है, इसको भी ध्यान से समझनी, इस बात को भी ध्यान से समझें कि सिंह राशि पर स्थिति ज़्यादा खराब क्यों है, और समझ लें। राहु का गोचर अभी मेष राशि पर चल रहा है, तो मेष राशि पर राहु का गोचर है तो मंगल की सीधी दृष्टि कहाँ पर है? कुंभ राशि पर। लेकिन सिंह राशि पर मंगल बैठा हुआ, सबसे पहली स्थिति। हालांकि सिंह राशि का मंगल खराब नहीं होता है, लेकिन शनि की दृष्टि है और राहु की भी दृष्टि सिंह राशि पर है। तो ऐसी स्थिति में राहु और शनि दो पाप ग्रहों की दृष्टि सिंह राशि पर है, तो रिश्ता आना, रिश्ता टूट जाना, ऐसी स्थिति बन सकती है। बातचीत में सावधानी रखें जहां से भी रिश्ता आता है। जैसे मान लीजिए कोई लड़का है, उसकी सिंह राशि है, या लड़की है, सिंह राशि है, रिश्ता आया और अगर फ़ोन से बातचीत की जिस किसी लड़के या लड़की से और सावधानी नहीं रखी बातचीत में, तो फिर रिश्ता पक्का नहीं हो पाता है, समस्या भी आती है। तो सबसे पहली स्थिति तो क्रोध अगर आता है जन्म से ही आप क्रोधी हैं या थोड़ा गुस्सा ज़्यादा रहता है तो विशेष सावधानी रखें और नौकरी, कामकाज अन्य सभी प्रकार से आपको सावधानी 18 अगस्त 2023 तक रखनी है। तीसरी राशि वृश्चिक राशि, उनको भी यहाँ पर सावधानी रखनी है। तो छोटी सी जानकारी है और समय भी बहुत कम है, हालांकि कोई लंबा समय नहीं है, केवल 18 अगस्त 2023 तक है। लेकिन फिर भी सिंह राशि पर मंगल की स्थिति 18 अगस्त से समाप्त हो जाएगा, राहु की दृष्टि तो रहेगी, थोड़ी सावधानी रखनी है। लेकिन इस विषय को समझाना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि रिश्ते तो आएंगे और फिर ध्यान से बातचीत नहीं करेंगे तो काम पक्का नहीं हो पाएगा और फिर समस्या आती है। और कुंडली में अगर दोष है, सप्तम भाव ही पीड़ित है, कमज़ोर स्थिति में है, तो फिर इन तीन राशि वालों को वहाँ पर और ध्यान देना पड़ेगा। अब एक बात और नोट कर ले मैं, अगर आपकी सिंह लग्न की कुंडली है या कुंभ लग्न की कुंडली है या वृश्चिक लग्न की कुंडली है, तब भी इस समय में थोड़ा सा ध्यान जरूर देवें। विशेषकर सिंह लग्न और कुंभ लग्न वालों को तो ध्यान देना ही है। पाँच नंबर या ग्यारह नंबर से लग्न बन रहा है तो आपको भी इस समय में ध्यान देना है। तो बहुत सी बार रिश्ते आते हैं, हम भी खुश होते हैं, लेकिन संतान की राशि उस पर पाप ग्रहों का प्रभाव है, तो अगर बातचीत में सावधानी नहीं रखेंगे तो दिक्कत आती है। तो यह विषय आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो अधिक से अधिक शेयर करें, ताकि जिनकी राशि इनमें से है वे 18 अगस्त तक जागरूक रहेंगे, उनको लाभ मिल सकता है। ध्यान देवें। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।